Staff selection commission की तरफ से एक बड़ी रिक्रूटमेंट आ गई है। कुल पद इसमें 5800 से भी ज्यादा है और जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो है 12th class और ऑनलाइन मोड में आपको इनके लिए अप्लाई करना होगा और अप्लाई करने की अंतिम तिथि है 7 सितंबर 2020। तो इस रिक्रूटमेंट के बारे में हम बिल्कुल विस्तार से इसके डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से बात करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। एक बड़ी रिक्रूटमेंट आ गई है कर्मचारी चयन आयोग भारत सरकार के द्वारा। ऑल ओवर इंडिया लेवल की वैकेंसी है। पूरे भारत से कोई भी कैंडिडेट इनके लिए आवेदन कर सकता है और पूरे देश में ही इसके एग्जाम सेंटर आएंगे। सबसे पहले आप ये देख लीजिए centre of examination, central region Bihar, Uttar Pradesh के ये मेन मेन सिटीज हैं जहां पे आपका सेंटर आएगा। Eastern region Andaman Nicobar island, Jharkhand, Odisha, Sikkim and West Bengal के ये सिटी हैं जहां आपका एग्जाम सेंटर आ जाएगा। Karnataka Kerala region, Lakshadweep, Karnataka and Kerala के ये मेन मेन सिटीज हैं जिनमें आपका सेंटर आएगा एग्जाम का। Madhya Pradesh sub region, Chhattisgarh and Madhya Pradesh के लिए आपका एग्जाम सेंटर यहाँ आएगा, ये सिटी है। इसी तरह से north eastern region Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland और त्रिपुरा के एग्जाम सिटीज के लोग ये हैं। नॉर्दर्न रीजन दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड के exam centre. North western sub region Chandigarh, Haryana, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Ladakh and Punjab के एग्जाम सेंटर की लिस्ट। इसी तरह से Andhra Pradesh, Pondicherry, Tamil Nadu and Telangana. Western region में Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, Goa, Gujarat and Maharashtra. तो जितने भी ये मेन मेन सिटी हैं सब में आपका एग्जाम सेंटर आ जाएगा, आपके आसपास ही आपको एग्जाम देना होगा। तो अब देखते हैं बाकी की जानकारी। 1/8/2020 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, कर्मचारी चयन आयोग भारत सरकार के द्वारा, और अप्लाई करने की अंतिम तिथि है 7/9/2020 और फीस भरने की अंतिम तिथि 9/9/2020 है और ई चालान जनरेट करने की अंतिम तिथि 11/9/2020 है और बैंक के माध्यम से फीस जमा कराने की अंतिम तिथि 14/9/2020 है और कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम 27 नवंबर 2020 से और 14 दिसंबर 2020 के बीच में ऑल ओवर इंडिया लेवल पे कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं पे स्केल। पे स्केल है 21,700 से 69,100। अब दे रखी है वैकेंसी की डिटेल। कांस्टेबल मेल की टोटल वैकेंसी है 3,433, अनरिजर्व 1681, EWS 343, OBC 662, SC 590, ST 157। Constable male ex serviceman other 226, unreserved 94, EWS 19, OBC 37, SC 52, ST की 24। Constable male ex serviceman commando की 243 है, अनरिजर्व तिरानवे, ईडब्ल्यूएस उन्नीस, ओबीसी सैंतीस, एससी सड़सठ और एसटी के सत्ताईस। कांस्टेबल फीमेल टोटल वैकेंसियां उन्नीस सौ चौवालीस, अनरिजर्व नौ सौ तैंतीस, ईडब्ल्यूएस दो सौ दो, ओबीसी तीन सौ सतासी, एससी तीन सौ अट्ठाईस और एसटी की चौरानवे। टोटल वैकेंसी है पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस। कैटेगरी वाइज अगर बात करें तो अनरिजर्व अट्ठाईस सौ एक, ईडब्ल्यूएस पाँच सौ तिरासी, ओबीसी ग्यारह सौ तैंतीस, एससी एक हज़ार सैंतीस और एसटी की तीन सौ दो। कोई भी भारत का नागरिक इनके लिए आवेदन कर सकता है। एज लिमिट मिनिमम 18 और मैक्सिमम 25 साल आपकी होनी चाहिए एक सात दो हज़ार बीस को। बाकी कैटेगरी वाइज आपको अपर एज लिमिट में छूट भी मिल जाएगी, जो कि है कुछ इस प्रकार से। एस सी एस टी के लिए अपर एज लिमिट में पाँच साल की, ओबीसी के लिए तीन साल की। और उसके बाद काफ़ी सारी और भी कैटेगरीज दी गई हैं, आप यहाँ इनको भी देख सकते हैं। अगर आप इन कैटेगरीज में आते हैं तो आपको भी अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। इसके बाद आगे चलते हैं नोटिफिकेशन में और एसेंशियल क्वालिफिकेशन सात नौ दो हज़ार बीस तक आपके पास होनी चाहिए। टेन प्लस टू आपने कर रखी हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। और दिल्ली पुलिस के जो कर्मचारी हैं उनके बच्चों के लिए अगर वो आवेदन करते हैं, चाहे सन हो चाहे डॉटर हो, तो अगर उन्होंने इलेवेंथ पास कर रखी है तो भी वो आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ उन्हें छूट दी जा रही है। बाकी के लिए टेन प्लस टू क्लियर होना आवश्यक है। और उसी के साथ साथ आपके पास एल एम वी मोटरसाइकिल और कार का वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। लर्निंग लाइसेंस एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और अगर आपके पास एनसीसी के सर्टिफिकेट हैं तो देखिए आपको अच्छी खासी इसमें छूट मिल जाएगी, बोनस मार्क्स मिलेंगे। अगर आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो पाँच प्रतिशत, बी सर्टिफिकेट वालों को तीन प्रतिशत और एनसीसी ए सर्टिफिकेट वालों को दो प्रतिशत के maximum marks of the examination. तो आपको इतनी ये छूट प्रोवाइड करा दी जाएगी। अप्लाई आपको करना है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, जो कि है S S C dot N I C dot in. जहां तक एप्लीकेशन फीस की बात है, सौ रुपये एप्लीकेशन फीस निर्धारित की गई है। वुमेन कैंडिडेट्स, एससी, एसटी और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस इसमें नहीं लगेगी। एग्जामिनेशन सेंटर की तो हम पहले ही बात कर चुके हैं। इसके बाद एग्जामिनेशन की स्कीम दी गई है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। टोटल आपसे सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सौ नंबर के। कहाँ से कितने क्वेश्चन आएंगे? पार्ट ए जनरल नॉलेज और करंट अफेयर का होगा, पचास क्वेश्चन पचास नंबर के पूछे जाएंगे। रीजनिंग पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर, न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह नंबर के, computer fundamental, M S Excel, M S Word, communication, internet, W W W and web browser etcetera से दस क्वेश्चन दस नंबर के। टोटल सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, नब्बे मिनट का आपको समय दिया जाएगा और पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी है, तो एक बटा चार की नेगेटिव मार्किंग है, आप ध्यान रखिएगा। जो आपको क्वेश्चन आते हो वही आप कंडक्ट करके आए। और जो कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में आपको मिलेगा। जिस भी भाषा में आपको कन्वीनियंट लगे उस भाषा में आप अपना क्वेश्चन पढ़ के और आंसर दे सकते हैं। इसके बाद सिलेबस दे दिया गया है जनरल नॉलेज करंट अफेयर का, रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी और कंप्यूटर फंडामेंटल्स का।
तो सिलेबस से जुड़ा हुआ अलग से एक वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, उसमें बिल्कुल विस्तार से हम इसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। और इसी तरह से फिजिकल एंड्योरेंस और मेजरमेंट टेस्ट में क्या-क्या आपका होगा उससे जुड़ा हुआ भी अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। बाकी आप मेन मेन देख लीजिएगा। मेल कैंडिडेट्स के लिए अगर 30 साल तक आयु है तो 1600 मीटर की जो दौड़ है वो 6 मिनट में आपको क्लियर करनी होगी। 14 फीट की लॉन्ग जंप और 3 फीट 9 इंच की हाई जंप। और 30 साल से और 40 साल के बीच में आयु है तो 7 मिनट में दौड़ पूरी करनी होगी 1600 मीटर की, 13 फुट की लॉन्ग जंप और 3 फुट 6 इंच की हाई जंप। इसी तरह से अगर 40 साल से ऊपर आपकी आयु है तो 8 मिनट का आपको समय दिया जाएगा 1600 मीटर की दौड़ के लिए और लॉन्ग जंप 12 फीट की होगी और 3 फीट 3 इंच आपकी हाई जंप होगी। तो इस तरह से ये स्टैंडर्ड्स दे रखे हैं, आप इनको बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा। और physical endurance test female candidates के लिए अगर 30 साल की आयु तक है तो 8 मिनट में 1600 मीटर की दौड़ कंप्लीट करनी है। लॉन्ग जंप 10 फीट है, हाई जंप 3 फीट है। 30 से और 40 साल की आयु के बीच में जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 9 मिनट में 1600 मीटर की दौड़ कंप्लीट करनी है। 9 फीट की लॉन्ग जंप, 2 फीट 9 इंच की हाई जंप है। और 40 साल से ज़्यादा के लिए 10 मिनट में 1600 मीटर की दौड़, 8 फीट की लॉन्ग जंप और 2 फीट 6 इंच की हाई जंप। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन जानकारी इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, आपकी हर संभव सहायता की जाएगी। तो ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।